एक house wife का, एक 19 years के लेड़के से अफेर हो जाता है, इसके बाद क्या होता है? आज के हमारी movie, Green Chair, जो एक Korean movie है, इसमें हम देखेंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले में आप सबसे रिक्रेस्ट करना चाता है, आपको वीडियो अच्छा रगता है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करतीजेगा, इसे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलता है, और बीना इसे दरीके, explanation स्टार्ट करते हैं, movie स पुछती है कि क्या यह तुम्हारा फर्स टाइम था, सियून कहता है कि मुझे एक बार एक लड़की के साथ opportunity मिली थी, पर वो success नहीं हो पाया, इसके बाद हमें पता चलता है कि इनकी relationship के बारे में पुलीस को पता चल गया था, यह illegal था, तो इसी वज़े से मुन ही को jail हो ग के husband ने उसे छोड़ दिया है, उसकी मदर भी अब एक अलग country में रहती है, मुनी जब jail से बाहर आई, तो उसके आसपास बहुत सारे reporter थे, उसे पूछ रहे थे, कि अब तुम क्या करोगी, क्या तुम फिर से हुन के पास जाओगी, इस सब से वो और वेर्म हो चुकी थी, त इसका मतलब है, जब यह दोनों intimate हो रहे थे, तो इसके उन्होंने tape बनाई थी, एक इसी के हाथ लगे और इन्हें jail जाना पड़ा, हुन कहता है कि ऐसा नहीं है, इसमें मेरी कोई भी गलती नहीं थी, एक flashback दिखाय जाता है, जिसमें inspector हुन को deal देता है, कहता है कि अगर पड़ी jail हो जाएगी, हम तुम पर कुछ भी charge नहीं लगाएंगे, ये deal हुन ने नहीं ली थी, इस deal को हुन ने ignore कर दिया था, मुन ही कहती है कि अब तुम घर चले जाओ, मेरे साथ रुकने की कोई भी जरुवत नहीं है, हुन कहता है कि मुझे यहीं रुकना है, मैंने तु एक restaurant में खाना खाने के लिए, मुन ही कहती है कि अगर तुम अब मेरे साथ रेना चाहते हो, जायद अगर हमने इस relationship को continue भी किया, तो एक ना एक दिन तो ऐसा आएगा, जब मैं break up करना पड़ेगा, तुमारा कुछ future है, जो तुमें continue करना पड़ेगा, हुन कहता है, ऐसा कु reporter इनका photo ले रहा था, हुन जाकर उस reporter को confront करता है, कहता है, society sex को लेकर बहुत ही hypocritical है, आप दोनों आपकी relationship को किस तरह से देखते हो, यह में represent करना चाहता हो, अगर तुम दोनों जाहो, तो हम इसे novel में भी convert कर सकते हैं, यह दोनों ऐसा कुछ भी नहीं चाहते थे, यह reporter उन से बान कर वहां से चले जाते हैं, मुन ही गाड़ी में ह्यून से गयती है, कि हमेशा मैं तुम्हारे बारे में ही सोचती थे, मुझे जेल में torture किया जाता था, हम दोनों साथ होंगे, यह सोच कर मैं हमेशा हो सहन कर लेती थे, इसके बाद यह दोनों एक motel में आये, और वहा disturbed है, ह्यून फिर पूरे कमरे को चेक करता है, कैमेरा उसे कही भी नहीं मिलता, यह जब डिनर करते हैं, तो ह्यून बहुत ही मज़े से खा रहा था, मुन ही कहती है, मुझे तुमारे लिए cook करना बहुत ही अच्छा लगेगा, इसके बाद जब यह intimate होते हैं, तो मुन ही को ह् सब्सक्राइब सा लगता है, उसे लगता है कि यून बहुत सारी लड़कियों के साथ intimate हुआ है, वो इस चीज को लेकर उसे confront करती है, इस पर उनका थोड़ा सा जगड़ा हो गया, मुन ही फिर उसके एक फ्रेंड जिसका नामे सुजिन इसे call लगा दिया, और वो उसके साथ जाकर ही रहने वाली है, मुन ही यून से कहती है कि हमारी जोबी relationship थी, यह बहुत ही गलत है, हमने जोबी किया, इसे एक सबना समझ कर अब तुम भुला दो, हम दोनों का एक साथ कोई भी future नहीं है, यून उसे कहता है कि प्लीज मत जाओ, हम कुछ ना कुछ figure out कर लेंगे, सुजिन, सुजिन का भी अभी अभी divorce हुआ है, यहाँ आने पर मुन ही यून को miss कर रही थी, उसे call करकर पुछती है, क्या तुम सही से पहुच गए, यून कहता है कि हाँ, यून अभी भी phone पर उसे मनाने की कोशिश कर रहा है, मुन ही कहती है, कि अगर तुम मुझे जाने नहीं देना चाहते थे, तो मुझे रोक लेते, मुझे गाड़ी में बन कर देते, वो भी अब regret कर रही है, कि वो हून को छोड़ कर चली आई, यह phone पर उसे बात ही कर रही थी, तभी हून वहाँ पहुच गया, यह उसे देखकर बहुत ही खुश है, इसके बाद यह सब मिलक अच्छा सा डिनर विगरा करते हैं, जब मुझी और सुजिन अकेले थे, तो सुजिन मुझी से पूछती है, क्यों के साथ होना कैसा है, मुझी कहती है, उसके साथ मुझे बहुत ही अलग लगता है, यह experience उसके लिए बहुत ही अच्छा है, मुझी को अपनी community hours complete करने है, तो मुझी अपनी कलिक से कहती है, कि उन्हा हम एक गाना record कर ले, जिससे हो हमेशा एक गाना सुनती रहेगी है, कलिक कहती है, वो उसे पसंद नहीं है, उसे live गाना सुनना अच्छा लगता है, इसके बाद हम देखते हैं, कि होन मुझी को घर ले जा रहा है, वो गाड़ी में कह अब 10 days में, ह्यून एक legal age का हो जाएगा, इसके बाद मुझी और ह्यून एक साथ रह सकते हैं, इन बर कोई पी objection नहीं लेगा, ह्यून को हमेशा एक anonymous number से call आता रहता है, ये कोन call कर रहा है, ये उसे पता नहीं है, मुझी कहती है, इस शायद किसी कुदुम पर crush है, ह्यून इ इससे disturb हो गया था, तो अपना mobile fake देता है, मुझी उसे गाड़ी stop करने के लिए कहती है, जल्दी से जाकर वो mobile लेकर आती है, कहती है, शायद तुमारे mother, father का तुमें call आएगा, ऐसा तुम contact मत तोड़ो, सुजीन एक sculpture है, मुझी उसे help कर रही थी, तो उसे बात करती है, कहत है, यह सब बातों के बारे में मत सोचो, तुम हमेशा एक साथ रहो गया, रात में मुझी को सपना आता है, ह्यून और उसकी friend सुजीन यह दोनों एक दूसरे के साथ intimate हो गया है, इस सपने से बहुत ही disturb हो जाती है, रात में जब ह्यून और मुझी intimate होते है, तो ह्यून उसे I love you कहता है, इसके बाद मुझी उससे गयती है, जब तुमने मुझे I love you कहा, तो मुझे बहुत अच्छा रगना चाहिए था, वो ह्यून के साथ जादा कुछ भी feel नहीं कर पा रहे है, ह्यून सुजीन और मुझी एक साथ अच्छे से रह रहे है, ह्यून कभी-कभी इन दोनो के लिए अच्छा सा लंज भी बनाता है, मुझी के होस्पिटल में जो ओल लेडी सिर्फ गाना सुनकर एंज्जॉय करती है, उसे गाना सुनाने के लिए एक दिन हून भी आता है, मुझी एक पेशन को नहला रहे थी, तो उस पेशन ने मुझी पर ही अटेक कर दिया, ह्यू मुझी फिर अपना आउटफिट चेंज कर लेती है, वो कुछ ऐसे कपड़े पेहनती है, जिससे वो यंग लगे है, डिनर पर ह्यून उसे कहता है, जैसी तुम हो, वैसे ही मुझे पसंद हो, मैंने सामने इस तरह से तुम यंग बनने की कोशिश मत क्या करो, ह्यून कहती है, कि जब भी तुम उसे बात करते हो, तुम उससे as a friend बात क्या करो, मुन ही को बुरा लगता है, इनके बीच में जो भी हुआ, इसके सजा उने भुगत नी पड़ी, उसे लगता है, कि उसने ह्यून को seduce किया था, उसे sorry कहती है, ह्यून कहता है, कि तुम मुझे कभी भी sorry मत ब रिपोर्टर को नोटिस करते हैं, जो उनकी story लिखना चाता था, फिर से इन दोनों ने मिलकर उसके हाथ पेर बान दिये, इसके बाद ये दोनों एक बार में आते हैं, यून मुनी से कहता है, तुम मुझे कितना तंग करती हो, मुझे सारे होटेल में कैमरास तुमने ढूनन पर यून उसी याद दिलाता है, इस sorry को तुम्हे I love you से replace करना है, अचानक से मुनी को हस्पिटल से call आया, जिस old woman को गाने की आवाज सुनने के बाद ही अच्छा लगता है, उसे बिना सुलाय वो हस्पिटल से चली गई थे, ये old woman बाहर चली गे और उसका accident हो गया, मुनी क तो हस्पिटल का स्टाफ बहुत डाटता है, उसे बहुत ही बुरा लगा, इसी old woman की pills उसने बहुत सारी खा ली, ये निन की दवाई थी, तो दो-तीन दिनों तो को उठी ही नहीं, ह्यून उसके लिए वरी करने लग गया था, मुनी को फिर से सपना आता है, ये उसकी friend और ह् intimate हो गये है, तो इसी वज़े से disturb होकर वो जाग जाती है, ह्यून उसे सही से सहारा देता है, सुजिन को फिर एक idea आता है, ह्यून का एक बड़े है, तो उसके parents, मुनी की mother, इस सब को बुला सकते है, जो भी situation है, इस सब हैंडल कर सकते है, ये idea उन्हें अच्छा लगता है, इ करती रहती थी, मुनी ने उसे भी confront करने के लिए बुला लिया है, इस party में भी उसके पीछे ही पड़ गई थी, इस party में मुनी का एक सजबन बहुत ही गुस्सा था, ह्यून मुनी को ये बात बताता है, मुनी कहती है, हम दोनों की relationship हमेशा बहुत ही घटिया थी, उसने मुझ मुझ पर चीट किया था, इसके बाद मुनी की मदर बात करती है, यह थी है कि मुनी की वज़े से, लोग मुझ पर भी शक करने लग गए थे, मेरे character पर सवाल उठाने लग गए थे, मुनी की मदर को लगता है, उसने जो भी क्या हो बहुत ही गलत है, उसे जेल जाना चाहिए हुन सब से कहता है कि मैं अच्छा सा study करूँगा, hard work करूँगा और सब कुछ ठीक कर दूँगा, हुन की मदर भी उसे support कर रही है, उसे लगता है कि हुन जो भी decision लेगा, वो सही ही लेगा, क्योंकि आज कल हुन बहुत ही खुश है, हुन के फादर को यह सब जीजे गलत लग करती है, उसे लगता है कि मुन ही ने हुन को फसाया था, वो हुन से डारेकली बात करती है, कहती है तुम्हारी जो भी नीड है, वो मैं complete कर सकती हूँ, इसके बाद इस party से शान्ती बाने के लिए हुन और मुन ही बहार आ गए, इनके पास मुन ही का husband भी आता है, वो मुन ही पर बहुत कि ज़्यादा गुसरा है, वो हुन से कहता है, तुम्हें हमेशा इसके साथ बहुत ही केरफुल रहना पड़ेगा, तुम इस पर ट्रस नहीं कर सकते है, मुन ही कहती है, तुमने कभी भी मुझे सैटिस्फाय नहीं किया, हमेशा मुझ पर तुम चीट करते आ रहे उसका husband उस पर बहुत ही गुसा हो गया था उसे मारने वाला था पर हून मुन ही को बचा लेता है husband और हून में बहुत बड़ी fight हो जाती है इसके बाद यह party इन दोनों के लिए बहुत ही overwhelming हो चुकी थी यह सब को वहाँ से जानी के लिए कहते हैं music लागा कर अच्छा सा dance करते हैं इसके बाद यह दोनों intimate हो गए अब movie में थोड़ा सा time गुजर चुका है मुन ही ने अब decide कर लिया है यून के life में रहना एक कोई अच्छी बात नहीं है अब उसकी life से हमेशा के लिए चली जा चुकी है यून को भी किसी अलग लटकी के साथ हम देख सकते हैं इनकी जो relationship थी इस relationship के dynamics पर यह movie बहुत सारे question उठाती है अलग-अलग thinking से society के point of view हमें दिखाती है finally मुन ही को यह सब चीज गलत लगी और उसने हून को छोड़ दिया इसी तरीके से movie end हो जाती है अगर आप को वीडियो अच्छा लगा तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा इस चानल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दबने मत भूलेगा फिर से मिलेंगे और एक new movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखे है